तो हेलो दोस्तों, कैसे हो मेरे भाइयों। तो भाई आज की वीडियो में बात करने वाले हैं BGMI के बैन पैन सिस्टम को लेके, क्योंकि भाई ये वाली वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप BGMI खेलते हो तो भाई ये वीडियो पूरा देखना, क्योंकि अगर आपको भी अपना अकाउंट बैन नहीं करवाना है तो भाई ज़रूर देखना वीडियो को पूरा। और बहुत सारे लोगों के आजकल अकाउंट बैन भी हो रहे हैं। मेरे को भी इंस्टाग्राम पर इसके रिगार्डिंगली बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि मेरा भाई अकाउंट बैन हो गया, मैंने कुछ नहीं किया था फिर भी बैन हो गया, क्या सारा सीन है। तो उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो भाई चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन ऐसी वीडियो के लिए भी भाई चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी न्यूज़ स्टेट से रिलेटेड कंटेंट तो भाई चैनल पे जो है आता ही रहेगा। और यहाँ पे भाई इस वीडियो में आ, हैकर्स को मतलब मैं बार बार नहीं बोलूँगा क्योंकि थोड़ा प्रॉब्लम होती है हैकर वर्ल्ड से, तो भाई उनको हम बोलेंगे जादुई लोग। हैकर्स का नाम हमने नामकरण कर दिया है इसके अंदर, उसका नाम रखा है जादुई लोग। तो भाई सबसे पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि BGMI जब आया था तो स्टार्टिंग में तो भाई कुछ भी कर लो भाई, मतलब जादुई लोग बनने के लिए ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, थोड़ी बहुत स्क्रिप्टिंग कर ली और मतलब स्क्रिप्ट लगा ली और काम चल जाता था। लेकिन धीरे धीरे भाई BGMI ने जो है ना अपना सिस्टम जो है मॉडिफाइड कर दिया और बैन पैन सिस्टम जो है वो शुरू हो गया। अभी पबजी मोबाइल का जो बैन पैन सिस्टम है और BGMI का जो बैन पैन सिस्टम है ना, उन दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। लेकिन अभी भी कुछ लोग हैं, कुछ लोग जादुई लोग हैं जो भाई अभी भी मौज कर रहे हैं, मस्त खेल रहे हैं। तो भाई अब उनका तो क्या ही बोले हो, क्योंकि यार इतने सारे प्लेयर है तो भाई एक आधा तो बंदा रह ही जाता है। और मेरे इंस्टाग्राम पे भी काफ़ी सारे लोग हैं जो मेरे को स्टार्टिंग से देखते हुए भी बोल रहे हैं भाई मैंने कुछ नहीं किया, मेरी आईडी बैन हो गई है। तो BGMI के अंदर सबसे ज़्यादा आईडी बैन होने का रीज़न जो है ना वो है भाई रिपोर्टिंग। अगर आपको कोई गेम के अंदर रिपोर्ट कर देता है ना तो आपकी आईडी भाई बैन हो जाएगी। ये भी सबसे बड़ा रीज़न है, क्योंकि BGMI ने अभी कुछ टाइम पहले भी ये भी स्कीम चलाई थी कि भाई आप प्लेयर्स को रिपोर्ट करो और तो भाई हम उनको बैन कर देंगे। अभी कुछ छोटे बच्चे भी हैं गेम में ऐसे जिन्होंने भाई चीज़ को ज़्यादा सीरियसली ले लिया और बस रिपोर्ट मारना शुरू कर दिया। मतलब मतलब कहने का ये है कि मान लो मैं BGMI खेल रहा हूँ और BGMI खेलते मैंने दो या तीन किल कर दिए। अब मैंने जो दो या तीन किल किए उसमें कुछ छोटे बच्चे थे मतलब जो ना समझते, अब उनके ईगो को जो है हर्ट कर दिया मैंने उनको मार के। तो वो क्या करते हैं अभी रिपोर्ट वाला सिस्टम जो जब BGMI ने बोला है कि भाई रिपोर्ट करो हम उनको बैन कर देंगे, तो भाई वो उस हथियार का यूज़ करते हैं और ये बताते हैं कि भाई जिसने हमें मारा है वो जादुई लोग था, मतलब जादुई व्यक्ति था। तो भाई उसमें क्या होता है कि अगर एक मैच के अंदर आपको दो दो या तीन से ज़्यादा रिपोर्ट कोई मार देता है तो भाई ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि आपका अकाउंट बैन हो जाएगा। अभी ये वाला जो सिस्टम है ये फ़िलहाल मैनुअली नहीं, ये एआई पे चल रहा है। अभी मैनुअली चलेगा तो उनको ऑलरेडी पता चल जाएगा कि भाई जिस बंदे ने मारा है वो तो खुद ही साला नूब है, उसके खुद ही <laughs> मतलब एक या दो की केडी है। लेकिन कुछ जो लोग हैं वो भाई उनका ईगो हर्ट हो जाएगा अगर आप उन्हें मारोगे और वो आपको रिपोर्ट मार देंगे। और अगर आपको एक मैच में दो या तीन से ज़्यादा रिपोर्ट पड़ गई तो डेफिनेटली उम्मीद है कि आपका अकाउंट बैन हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं भाई स्क्रिप्टिंग की, जो जी एफ एक्स टूल वगैरह हैं, तो भाई इनको लेके भी ये है कि जो जी एफ एक्स टूल सिर्फ आपके ग्राफिक की सेटिंग को चेंज करता है वो सही है, लेकिन जो जी एफ एक्स टूल आपके मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें चेंज कर देता है जो गेम में आ, मतलब सही नहीं है, गेम के रूल के हिसाब से है, तो तब जाके जो आपका अकाउंट भी परमानेंट बैन हो जाएगा। हाँ, ग्राफिक के लिए आप जी एफ एक्स टूल वगैरह यूज़ कर सकते हो, 90 एफ पी एस ये वो, लेकिन हाँ अलग से आप कोई भी कॉन्फ़िग फाइल वगैरह जो आपको 90 एफ पी एस देगी वो मत यूज़ करना। जो प्ले स्टोर के अंदर जो जी एफ एक्स आते हैं उनको आप कर सकते हो, क्योंकि वो सिक्योरिटी स्कैन करके प्ले स्टोर के अंदर डालते हैं, वो सिर्फ आपकी जो ग्राफिक की स्क्रिप्ट होती है उसको ही चेंज करते हैं। तो अभी बहुत सारे लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि यार अकाउंट तो बैन हो रहा है, क्योंकि अभी पीछे भी बहुत सारे लेजेंड जो अकाउंट थे, जिन जिन मतलब जो जेन्युइन प्लेयर थे उनका भी अकाउंट बैन हुआ। अभी घातक भाई ने भी इसके रिगार्डिंगली भी कुछ स्टोरी वगैरह डाली थी काफ़ी टाइम पहले, तो वो अकाउंट बैन हो रहे हैं, लेकिन वो वापस आ जाते हैं क्योंकि भाई वो किसी की गलती, मतलब किसी के किसी बच्चे का ईगो हर्ट हो जाता है तो इसलिए बैन कर देते हैं। तो आपको आप क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मेरे को एक दोस्त ने बोला था कि यार मेरी आईडी भी बैन हो गई है, मैंने कुछ भी नहीं किया था। तो भाई ये सारी चीज़ें में थोड़ा आप बच के चलना और जी एफ एक्स वगैरह कोई यूज़ मत करना, क्योंकि फ्यूचर में भाई BGMI के अंदर और भी ज़्यादा जो बैन पे सिस्टम है वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाएगा। अब स्ट्रिक्ट मैं ये बता दूं कि आप कोई ऐसा नाम भी यूज़ नहीं कर सकते हो जो कि कंपनी को हार्मफुल करे। साथ में आप कोई पिक्चर्स ऐसी प्रोफाइल पे नहीं लगा सकते हो जैसे जो मतलब समझ रहे हो ना, तो उस टाइप की भी। और गाली वगैरह में भी आप फ्यूचर में चाह के आपको शायद बैन पड़ सकता है, जैसे न्यू स्टेट के अंदर है कि आपको चैट बैन हो जाता है या बहुत सारी चीज़ें बैन हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें फ्यूचर में BGMI के अंदर होने वाली है। लेकिन अगर आप आपकी मास रिपोर्टिंग हो रही है गेम के अंदर तो भाई फिर तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि आपकी बैन हो जाएगी। और मैक्सिमम अकाउंट जो है सिक्सटी परसेंट अकाउंट BGMI के अंदर अभी जो बैन हो रहे हैं वो इसी रीज़न की वजह से हो रहे हैं। तो भाई आप समझ समझ जाओ तो थोड़ा देख के अभी भाई किसी बच्चे बुच्चे को मत मारना, कहीं वो आपकी मास रिपोर्टिंग कर दे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि भाई हमारे अकाउंट बिना किसी वजह से बैन हो रहे हैं। तो भाई बिना किसी वजह से बैन नहीं हो रहे हैं, किसी बच्चे का ईगो हर्ट हो रहा है तो इसलिए वो आपको रिपोर्ट कर रहा है और मास रिपोर्टिंग की वजह से आपका अकाउंट बैन हो रहा है। अब सबसे बड़ी बात है कि अकाउंट आप वापस ले सकते हैं, तो बिल्कुल आप अकाउंट वापस ले सकते हैं, लेकिन आपको फ़ाइल क्लेम करना पड़ेगा। अगर आपने कुछ नहीं किया है, कोई जी एफ एक्स नहीं किया है और अचानक से आपका अकाउंट बैन हो गया है, तो भाई आप जब फाइल क्लेम करेंगे तो उसके अंदर एक अदर्स में शायद ऑप्शन आता है, तो वहाँ लिख सकते हैं कि भाई किसी ने रिपोर्ट करा है इसीलिए बैन हो सकता है। तो मैं भी उम्मीद है मिल जाएगा, क्योंकि तीन चार लोगों के ऐसे अकाउंट वापस मिल चुके हैं। और तो भाई आप भी इसको ट्राई कर सकते हो अगर आपका अकाउंट बैन हुआ है तो। भाई फ्यूचर में आपका अकाउंट बैन ना हो इसलिए थोड़ा सेफ सा खेलना और बच्चों से थोड़ा दूर रहना। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था, तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।